ओम शांति, नमस्कार। मेरा नाम हेजल है और आज मैं आपको ओम शांति भवन दिखाने वाली हूँ और राज्यों के कुछ पॉइंट्स बताने वाली हूँ। ओम शांति भवन 1983 में बना था। यहाँ पे देश विदेश से बहुत सारे विजिटर्स आते हैं और यहाँ आकर शांति का अनुभव करते हैं। अब मैं आपको राजयोग के बारे में कुछ बताने वाली हूँ। अगर मैं आपसे पूछूँ कि आप कौन हो तो आप अपना नाम बताएंगे, लेकिन असल में आप एक आत्मा हो जो मस्तक के बीच में यहाँ रहते हो। हमारी आत्मा एक पॉइंट ऑफ लाइट की तरह होती है। हमारी आत्मा पांच कर्मेंद्रियों को चलाती है, कान, नाक, मुंह, आँख और हाथ। कान के द्वारा सुनती है, नाक के द्वारा सूंघती है, मुंह के द्वारा खाती बोलती है, आँख के द्वारा देखती है और हाथ और पैर के द्वारा कर्म करती है। तो हमें पता है क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, लेकिन हम कुछ भी सुन लेते हैं, कुछ भी सूंघ लेते हैं, कुछ भी खा लेते हैं, बोल लेते हैं, कुछ भी देख लेते हैं और हाथ और पैर से कुछ भी कर्म कर लेते हैं। लेकिन अगर हमें पता चले कि हम एक आत्मा हैं तो हम इनको आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। हमें अच्छा सुनना चाहिए, हमें अच्छा सूंघना चाहिए, हमें अच्छा बोलना चाहिए और हमें अच्छा देखना चाहिए और हमें अच्छे कर्म करने चाहिए। तो हमारे जैसे कि शरीर के पिता शरीर जैसे होते हैं, ऐसे ही हमारी आत्मा के पिता आत्मा जैसे हैं। उनका नाम है परमपिता परमात्मा शिव। उन्हें अल्लाह, ईश्वर, वाहेगुरु, खुदा के नाम से जाना जाता है। ये ओम शांति भवन का हॉल है। हम यहाँ पे मेडिटेशन करते हैं। आप इसका नज़ारा देख लीजिए।
ओम शांति ओम शांति ओम शांति ओम ओम शांति ओम शांति ओम शांति।
इस हॉल में तीन हज़ार से भी ज़्यादा लोग बैठ सकते हैं और यहाँ पे देश विदेश से स्पिरिचुअल कॉन्फ्रेंसेस के लिए लोग आते हैं। तो आपको जो ये बीच में तस्वीर दिख रही है, इनका नाम है प्रजापिता ब्रह्मा और ये ब्रह्मकुमारीज विश्वविद्यालय के फाउंडर हैं। जो आप मेरे पीछे चित्र देख रहे हैं, ये है सृष्टि चक्र। सबसे ऊपर है सतयुग, फिर उसके नीचे त्रेता युग, उसके पास में द्वापर और कलयुग, फिर जो आपको छोटा सा दिख रहा है वो है संगम युग। तो सतयुग में लक्ष्मी और नारायण होते हैं, त्रेता में सीता और राम होते हैं, द्वापर में क्राइस्ट और बुद्ध जन्म लेते हैं और रानी राजा होते हैं।
जो अभी चल रहा है वो कलयुग है। कलयुग बहुत पापी दुनिया है, ये घोर कलयुग है। इसमें बहुत विकार होते हैं और हम सब भूल जाते हैं कि हम कौन हैं। तो इसके लास्ट का पार्ट होता है संगम युग। संगम युग में भगवान हमें आकर बताते हैं कि हमें कैसे नई दुनिया में जाना है और अच्छा बनना है। आज के लिए बस इतना ही। आप जहाँ रहते हैं, आप ब्रह्मकुमारी सेंटर जा सकते हैं और राजयोग मेडिटेशन सीख सकते हैं। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। धन्यवाद। ओम शांति।
यहाँ पर हर धर्म, जाति, आयु, भाषा का व्यक्ति इस ईश्वरीय ज्ञान से स्वयं को लाभान्वित कर सकता है। अब तक विश्व के लाखों भाई बहनें अपनी संकीर्ण विचारधारा से मुक्त होकर वसुधैव कुटुंबकम की भावना द्वारा मूल्यनिष्ठ समाज के निर्माण के निमित्त बन रहे हैं।